अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की जो वीडियो है वो बेसिकली उन बच्चियों के लिए जिन्होंने मुझसे आटा गूंदने की फ़रमाइश की थी और मुझे कहा था कि मैं उनको आटा गूंदना सिखाऊं कि आटा बहुत ज़्यादा किसी का ढीला हो जाता है, किसी का बहुत सख्त हो जाता है तो किस तरीके से हम अच्छा आटा गूंद सकते हैं। तकरीबन छः बड़े जो है वो चम्मच मैंने आटे के लिए, उसमें एक चम्मच नमक मिलाया, एक टब भर के पानी के लिए और एक टब मैंने साथ एक्स्ट्रा रखा है जिसमें मैं अपना आटा गूंदने के बाद डालूँगी। अब आप छोटे से बर्तन में भी, ज़रूरी नहीं कि बड़ा तशला हो, आप छोटे से बर्तन में भी आटा गूंद सकते हैं। अच्छी तरह नमक को आटे में मिक्स कर लीजिए, पहला आट, पहले आटे को अच्छे तरीके से मिक्स करके इवन कर लीजिए अपने हाथों से। उसके बाद आपने एक साइड पे इसकी ढेरी बना लेनी है और थोड़ा सा पानी उसके बीच में शामिल करके जो यहाँ पर आपके क्रम्बल्स बनेंगे आटे के, ना बहुत नरम हो ना बहुत सख्त हो, अच्छे हों जो आपके हाथ के साथ बुरी तरह चिपके ना। आप इनको क्रम्स बनाते बनाते ना आपने क्या करना है कि इनका गूंद के इनको उठा के साइड पे रखते जाना है। इनके क्रम्स बनाते जाएं ऐसे, जितना आपकी आटे की क्रम बनेगा वो आप बना के साइड पे रखते जाइए। थोड़ा सा पानी लेके थोड़ी सी उस ढेरी में आटा डालिए और फिर उसको मिलो के अच्छी तरह से मिक्स करके एक बड़ा सा क्रम पेड़े की तरह बना लीजिए। वो रॉ पेड़ा होगा आपका, ना उसके साथ आटा इतना ज़्यादा खुश्का लगा होगा ना इतना पानी होगा उसमें, एक रॉ सख्त सा पेड़ा होगा। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए और उसको आप उठा उठा के ऐसे उस आटे में शामिल करते जाइए। इसी तरह आपने सारा आटा गूंदते रहना है और उसकी छोटी छोटी ढेरियाँ सी बनाकर उस डब्बे में शामिल करते जाइए। जब आपका सारा आटा गुन जाएगा तो आखिर में भी जो आपका आखिरी पेड़ा होगा उससे अपने आटे को अच्छे तरीके से खुश्क कर लेना है और सारा आटा वापस उसमें डाल के अब आपने इसको मुखियाँ लगानी है। तकरीबन तीन चार दफ़ा आटे को घुमा के फेर के अच्छी सी मुखियाँ लगाएं ताकि कहीं पे भी आपका खुश्क आटा ना रहे। गोल गोल घुमाएं इसको, अच्छा सा मुखियाँ लगाएं। अब मुखियाँ लगाने के बाद आपने इसके ऊपर हल्का सा पानी लगाकर और इसको कम अज़ कम दस पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख देना है। दस पंद्रह मिनट बाद आपने इसको दोबारा से तीन चार दफ़ा मुखियाँ लगानी है। आपका आटा बिल्कुल ड्राई और बहुत ज़बरदस्त सा गुन जाएगा। जिस बर्तन में आप इसको डालना चाहते हैं इसको डाल के साइड पर रख दीजिए। अब आती है रोटी बनाने की बारी। छः पेड़े मैंने तकरीबन लिए हैं, ऑब्वियसली एक ही पेड़े की आपको बना के सिखाऊंगी, लेकिन छः पेड़े मैंने लिए हैं। अब आपने पेड़ा कैसे लेना है? पेड़ा आपने बहुत ही आराम से अपने हाथ पे ऐसे गोल गोल घुमाना है, उसकी सारी साइड्स को आपने अंदर करना है और अंदर करने के बाद आपने उसको ऊपर से भी गोल पलट के गोल घुमा के एक गोल अच्छा खूबसूरत सा इवन पेड़ा बनाना है। उसके ऊपर हल्का सा खुश्का लगाना है और उसको पैट करके उसको ऐसे फैला के रखिएगा, चाहे ताज़ा आटा हो चाहे ठंडा आटा हो, दोनों सूरतों में आप ऐसे ही कीजिएगा। छः पेड़े मैं तकरीबन ले रही हूँ। छः पेड़े बनाने के बाद आपने इसी तरह सारे पेड़ों को फैला दीजिएगा ताकि जो है वो नरम हो जाए। अब मैं आपको नेक्स्ट चीज़ बताऊंगी। पेड़ा आपने लेके अपने दोनों हाथों से उस पेड़े को ऐसे फैलाना है, ठीक है। दरमियान में एक तरफ आपने अंगूठा रखना है, पीछे आपकी तीन उंगलियां हैं और आगे से आपने उस पेड़े को ऐसे गोल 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 घुमाता जाना है। जितना पेड़ा आपका उस वक्त में बड़ा हो सकता है आप उसको बड़ा कर लीजिए, तकरीबन काफ़ी बड़ा बन जाता है। उसके बाद आपने इसको अपने बेलन वो उस पर रख के पटरे पे रख के बेलन को अब आपने किस तरीके से पकड़ना है, जो सीधे हाथ से पकड़ती हैं वो सीधा हाथ जो यूज़ करते हैं वो सीधे हाथ से करें, जो उल्टा हाथ करते हैं वो उसको उल्टे हाथ से प्रैक्टिस करें। मैं सीधा हाथ यूज़ करती हूँ तो मैंने सीधे हाथ को सख्त रखना है और उल्टे हाथ में बेलन सिर्फ सपोर्ट के लिए पकड़ना है, बेलन दबाना नहीं है। आप देखिएगा भी कि रोटी कैसे बनेगी। उसके बाद आपने बड़े तरीके से अपना पेड़ा बेलना शुरू करना है। सीधा हाथ आपका ज़ोर से होगा, उल्टा हाथ आपका बिल्कुल सिर्फ सपोर्ट करेगा। आप देख रहे हैं कि मेरी रोटी मुसलसल घूम रही है, मैं रोटी को पलटूंगी नहीं, ये रोटी इस तरीके से घूमती रहेगी। आपको ज़रूरी ज़ाहिर बात है आपको थोड़ा टाइम लगेगा ये सीखने में, लेकिन आप ऑब्वियसली बहुत आराम से ये सीख जाएंगी। आराम आराम से सीधे हाथ से को ज़ोर से दबा के घुमाते जाइए और उल्टे हाथ की सपोर्ट से आप अपना पेड़ा बना लीजिए। एक ही टाइम में आपकी पूरी रोटी इवन गोल बनेगी, ये घूमती रहेगी आपके पटरे के ऊपर। उसके बाद आप सिंपल अपनी रोटी को तवे पे डाल दीजिए। आप देखिएगा मेरी ताज़े आटे की रोटी भी बिल्कुल फुलके की तरह बनेगी और ये फूलेगी। मैं अपना पेड़ा बहुत बड़ा भी नहीं लेती, बहुत छोटा भी नहीं लेती। तवे को मैंने पहले साफ़ कर लिया है, रोटी को मैंने तवे के ऊपर पलटा है। अच्छा, अब आपने रोटी कैसे उठानी है, जैसे ही आपकी रोटी साइड से हल्की हल्की पकना शुरू होगी, बिल्कुल हल्की सी कि आप उठा सकती हैं उसको, आपने रोटी उठा के पलट लेनी है। वो बहुत नरम रोटी होगी, बहुत सॉफ्ट रोटी होगी, लेकिन आप टूटेगी नहीं, इतनी होगी नरम कि सॉफ्ट होगी, टूटेगी नहीं, लेकिन आपने उसको पलट लेना है। अब पलटने के बाद आपने गौर से देखना है, पूरी एक साइड अब आपने पकानी है। जब ऐसे बबल्स इसके बीच में बनने लग जाएंगे, जैसे ये बबल्स बन रहे हैं, तो इट मीन्स आपकी एक साइड रोटी की बिल्कुल पक चुकी है। उसके बाद आप हल्का सा कपड़ा लेके उसको दबा दबा के पकाइए, रोटी आपकी प्रॉपर फूलेगी, पूरी रोटी फूलेगी आपकी। और इस तरीके से जहाँ से अगर आपको कच्ची लगती है तो आप उसको पलट के पका लीजिए। बाकी पेड़ों को भी आप देख रही हैं इसी तरह से पकाते जाइए। बिल्कुल जैसे मैंने आपको बताया कि हल्की सी रोटी आपकी पके, हल्की सी रोटी उठाने के काबिल हो तो आपने रोटी का पेड़ा पलट देना है। एक साइड पूरी पकानी है, फिर उसको पलट के आपने दूसरी साइड पकानी है। ठीक इसी तरह से मैं सारी और जितने भी मैंने पेड़े छः के छः बनाए थे सबकी रोटी बना ली। और आप देख रहे होंगे कि तकरीबन मेरी तमाम रोटियां फूल रही हैं। ना मैं कोई ऑयल लगा रही हूँ तवे के ऊपर, ना ही मैंने तवे को दोबारा गीला किया है। जो जैसा तवा है मैं उसी तवे के ऊपर वैसी रोटी बना रही हूँ। ट्राई कीजिएगा और बहुत ही आसानी से बहुत अच्छी रोटियाँ आपकी बनेंगी।